नमस्कार दोस्तों आपका हमारे चानल में स्वागत है महासक्ति भगवती की साधना दोस्तों इस साधना को करने के बाद कुछ सेस नहीं रह जाता और ये आसान भी है और इसके करने की लाब भी बहुत है मा दुर्गा अपने सादकों को किसी भी कठीन परिस्तिती से निकाल देती है और सादक के दुर्भा के कोट का नास कर देती है माताराज राजेस्वरी हर प्रकार का एस्वर्य और उच्च पद देने में सक्छम है सारकारी नोकरी भी देती है और दर्द्रता का नास्पतर उसे विलासी जीवन परदान करती है मा भोक और मोक्ष को परदान करने वाली है भगवती के इन दिव्य सरूपों की साधना कर नवरात्री में या फिर अन्य किसी भी सुक्लपक्ष की प्रतपदा से या फिर सुक्रवार से सुरू कर अपने जिवन के अमंगल को हमेशा के लिए दूर करे और मा भगवती की किरपा प्राप कर उनके दिव्यदर सुनों से अपने जिवन को सक्षम बना सकते है इस साधना के लिए सर्वपर्थम गुरु की आग्या गुरु का असिरवाद लेना आवस्यक है तबी साधना की सुरुवाद करें यह साधना साध दिनों की है इस साधना को आप नौरात्री की प्रथम से लेकर अश्टमी तक भी कर सकते हैं या फिर कोई भी सुकलपक्ष के सुकरवार से सुरू कर सकते हैं सुद्ध घी की जोत जलाकर लाल फूल, कुमकुम और लाल फल, धूप, नेवेद्ध, अक्छत से पूजा करना है पहले गुरु का पूजन, फिर स्री गनेश जी का पूजन करें फिर मा भगवती से प्रातना कर इन सर्व सक्तियों का पूजन करें आप ये पंचोपचार पूजन भी कर सकते हैं माला आप रुद्राग्ष या फिर हकिक की कोई भी माला ले सकते हैं प्रातना करे की है माचामुंडे, आदि सक्ति भगवती आप मेरे सभी पापों का नास कर मुझे वर प्रदान करें फिर इस मंतर की 11 माला जपे और अश्टमे के दिन आम की समिधा के लकड़ी लेकर उसमें 108 आहुती सुद्ध घी की आहुतिया डाले घी, चीनी और तिल, काला तिल लेकर उसमें मा का नवान मंतर लेकर आप उसमें आहुतिया डाले 108 बार साथ कन्याओं का पूजन करें उन्हें बोजन खिलाए और दक्षिना प्रदान करें अगर ये कारेद घर में संभव ना हो तो किसी मंदिर में कन्याओं को जिमा कर हलवा और दक्षिना देकर आसिरवाद ले इस तरह ये साथना पूण हो जाती है और जीवन के सभी बंद दर्वाजे खुल जाते हैं ये साथना पूण होते ही आपके जीवन में परिवर्तन आना सुरू हो जाएगा ये सत्य अटल है तो एक बार अवस्ये इस साथना का अन्भो करके देखिए मंत्र है ओम नमो दुर्गे भगवती राज राजेश्वरी महा काली भैरवी सांभवी स्वाहा जोस्तो इसे प्रकार और भी रोचक जानकारी के लिए आप अमारे चैनल को लाइक से रवा सब्सक्राइब करें अमारे चैनल में विजट करने के लिए धन्यवाद झाल